हेलो गाईज कैसे हैं आप लोग आयो बढ़िया हूंगे चलिए आज बनाते हैं लौकी और चने की दाल से बहतरिन दाल तीन कप चने की दाल धुल के ले लिया दो कप कटी हुई लौकी एक मेडियम पे आज चॉप किया हुआ वन इज अतरब जूलियन, वन इस्पुन चॉप गार्लिक, वन इस्पुन हल्दी पाउडर 1 इस्पुन मिल्चा पाउडर, वन इस्पुन गरम मसाला, वन चॉप टमयटो, त्रे पिंच हेंग, अब ले लेना है गरम मसाले दो तेज पत्ता, चार से पांच लौन वन छोटी ल दाल को हम कूकर में बनाते हैं कूकर चड़ा दीजिए अब उसमें चारी स्पून डाल दीजिए और गरम होने पर थ्रे पिंच हेंग डाल दीजिए यह दाल बहुत ही हिल्दी है और टेस्टी भी बहुत लगती है प्लीज आप लोग इस दाल को एक बार ट्राई जरूर करें तेल अब गरम हो चुका है इसमें थ्रे पिंच हेंग डाल दे अब सारे खड़े मसाले को डाल देना है अब चौप गार्लिक को डाल देना है थोड़ी देर गार्लिक को बूनना है जब गार्लिक लाइट गोल्डन हो जाए तब इसमें प्याज डाल देना है प्याज को भी गोल्डन हमको करना है प्याज हमारा गोल्डन हो चुका है अब इसमें हमको अद्रक डाल देना है अद्रक मैंने बारी काट लिया है ग्रीन चिली डाल देजाए थोड़ी तेर भूनने के बाद इसमें टमाटर डाल देना है मैंने यहाँ वन चॉप टमाटो लिया है मैंने चॉप टमाटो लिया मैंने अधर बादो पस्याधन है अधर के बड़ाद आख मस्याद मैंने पड़ाँ है अब तड़का हमारा रेडी है चलिए इसमें वन इस्पून हल्दी पाउडर डालते हैं हाफ इस्पून लाल मिर्च पाउडर वन इस्पून गरम मसाला डाल के अच्छे से भून लेते हैं अब इसमें बारी कटा हुआ लोकी डाल दीजिए इसके बाद चने की डाल बी डाल देते हैं चने की डाल को आधा गंटा पहले ही दूल के रख दिया था अब इसको अच्छे से बूल लेते हैं चना और लॉकी के जो यह दाल है यह दाल ठीक ही अच्छे लगती है अब जीरा राय, रोडी के साथ खा सकते हैं अब दाल को अच्छे से मिक्स कर लिया है चले अब इसमें पाने डालते हैं दाल हमारी 3 कप थीक तो हमको 5 कप पाने डालना है और लौकी भी अपना पाने रिलेज करती है ये दाल हम थिक बना रहा है अगर आपको पतला बनाना है तो पानी बढ़ा सकते हैं अब लिड लगा मीडियम लू फ्लेम पे फोर विशल आने देजे ताल हमारा पक जाने पर लास्ट्रत तड़का लगाते हैं तड्ill का पैन में वन इस्पून गी ले लीजिए भाव थे स्पुन कास्मेरी लाल मिर्च डाल दीजे लाल मिर्च से बावन तीखा नहीं हो गा कलर इन्फ हो गा कि चैले अब تड़का लगाते हैं तड़का हमारा लग गया है चलिए अब हम आपको सर्फ करके दिखाते हैं अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें आए होप अच्छे से मैं अपनी रेसिपी आप लोग को बता पाती हैं यह दाल मैंने आज डिनर में बनाया था, चलिए मैं आपको अपनी थाले दिखाते हूँ थैंक यू फर वाचिंग, बाई